नमस्कार स्वागत है आपका वेब दुनिया समचार में बात करते हैं अब तक की बड़ी खबरों की गुजरात में घुसे दस पाकिस्तानी आतंकवादियों में से तीन धेर महत्वपोन ठिकानों पर हमला करने के उद्देश से हाल ही में गुजरात के रास्ते कथित रूप से भारत में घुसे दस संदिक्द पाकिस्तानी आतंकवादियों में से तीन को सुरक्षा बलो ने मार गिराया है शीर्च आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि इससे पहले कि आतंकवादी देश में कोई हमला कर पाते गुजरात में ही उनमें से तीन को पिछले शुक्रवार को मार गिराया गया शेश साथ आतंकवादियों के ठिकानों का भी पता चल गया है और उनसे निपटने के लिए अभियान जारी है उन्होंने बताया कि संदिक्द पाकिस्तानी आतंकवादियों के इस समूह जिसमें लशकर तयबा और जैशे मोहमद समूह के उग्रवादियों के होने की आशंका है ने महाशिवरात्री साथ मार्च को गुजरात स्थित सोमनात मंदिर और अन्य स्थानों पर हमला करने की योजना बनाई थी प्रियोके में चीनी सेना की मौजूदगी पर चुप है मोधी कॉंग्रेस कॉंग्रेस ने पाकिस्तान अधिकरत कश्मीर में भारी संख्या में चीनी सेना की मौजूदगी वाले रिपोर्टों पर केंडर से बयान की मांग करते हुए कहा कि सरकार भारत की रणनीतिक घेराबंदी पर चुप नहीं बैठ सकती है पार्टी प्रवक्ता प्रमूत तिवारी ने कहा कि हम सरकार से मांग करते हैं कि वो इस पर व्यापक बयान दें और प्रधान मंत्री लड़ा को चीन और पाकिस्तान को अपनी लाल आँखे दिखाए उन्होंने कहा कि अजीब बात है कि जब रिपोर्ट एलोसी के पार पीओके में भारी संख्या में चीनी फौज की मौजूदगी की पुष्टी करती है तब हमारी चरंप राष्ट्रवादी माने जाने वाली सरकार भारत की रणनीतिक घेराबंदी होने दे रही है कीवियो की फिरकी में फसा भारत 47 रणों की करारी हार अपने स्पीनरों के सहारे धीमी पिछ पर न्यूजिलेंड को फथा करने की भारतिय रणनी थी मंगलवार को यहां उसी पर भारी पढ़ गई और तीन स्पीनर्स के साथ उत्री कीवी टीम ने कम स्कोर वाले मैच में 47 रण से जीत दर्स करके ICC विश्विट T20 चैंपियंशिप में अपने अभ्यान की जोरदार शुरवात की New Zealand ने टॉस जीत कर पहले बल्लेबाजी करते हुए 7 विकेट पल 126 रन का चुनौती पून स्कोर खड़ा किया भारतिय टीम 18.1 एक ओवर में 89 रन पर धेर हो गई जो उसका इस प्रारूप में दूसरा न्यूनतम स्कोर है